तो इस वाले क्वेश्चन को देखो प्यारे बच्चों, इसमें क्या कहा जा कहा जा रहा है कि हमारे पास रेडियो एक्टिव सैंपल है जिसमें से दो रेडियो एक्टिव एक्स वन और एक्स टू है। डी के कांस्टेंट इसका फाइव लैम्डा और लैम्डा दिया हुआ है। Initially they have the same number of nuclei, मतलब नंबर ऑफ न्यूक्लियाई उसमें सेम है। Ratio of X one to X one upon E हो जाता है कितने टाइम बाद। देखो तो अगर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे तो जब समय ज़ीरो था तो जो एक्स वन एलिमेंट था वो भी एन नॉट था और जो एक्स टू था वो भी एन नॉट था, ठीक है ना, मतलब इसको एक्स नॉट मान लो, ठीक है। चलो इसको करते हैं। तो n is equal to N naught E की पावर माइनस फाइव लैम्डा, यहाँ से ये ये वाला फार्मूला पढ़े होंगे कि कितने टाइम बाद जो है n is equal to N naught E की पावर माइनस लैम्डा टी, ये वाला जो फार्मूला है वो एक बार एक्स वन के लिए लगा दो, एक बार एक्स टू के लिए लगा दो। तो फॉर एक्स वन के लिए अगर लगा दोगे एक्स वन के लिए तो यहाँ से एक्स वन, यहाँ से X one is equal to X naught और ई की पावर माइनस फाइव लैम्डा, यहाँ से time T equation number first. तो एक्स टू जो है उसका डिसइंटीग्रेशन कांस्टेंट यहाँ से आ, ये इनिशियली एक्स नॉट था और ई की पावर माइनस यहाँ से कितना लैम्डा, तो लैम्डा टाइम टी। अब ये कहता है टी टाइम बाद एक्स वन एक्स टू जो बचा हुआ है उसका रेशियो है, समझ रहे जो हाँ, the ratio of number of nuclei to इतने टाइम बाद इनका रेशियो कितना होगा, तो जो वन अपान ई हो जा रहा है, तो डिवाइड अगर कर दोगे इसमें से, डिवाइड कर दो फर्स्ट में सेकंड से, तो X one upon X two की जो वैल्यू यहाँ वन अपान ई आ जा रहा है, तो यहाँ से एक्स नॉट खत्म हो गया, ई की power minus five lambda T बचा और यहाँ से ई की पावर माइनस लैम्डा टी बचा, तो यहाँ से ई की power minus five lambda T और यहाँ से प्लस लैम्डा टी, तो यहाँ से आ जाएगा ई की power minus four lambda T और यहाँ से ई की पावर माइनस वन और ई की power minus four lambda T, तो यहाँ से minus one equal to minus four lambda T यहाँ से आ जाएगा, तो time T is equal to one upon four lambda, इतने टाइम बाद जो है रेशियो जो है वन अपान ई हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ प्यारे बच्चों अपना ए ऑप्शन सही हो जाता है। Thank you.